टीम इंडिया ने गॉल स्टेडियूम में खेले गए पहले टेस्ट मैच में श्री लंका को 304 रनों से हरा दिया, पहली पारी में 190 रन बनाने वाले शिकरदवन मैन अफ दे मैच बने, जीत के साथ टीम इंडिया ने तीन टेस्ट मैचों की सीरीज में 1-0 की बढ़त ले ली है श्री लंका के खिलाफ टीम इंडिया ने अपना पहला टेस्ट मैच जीत लिया है, टीम इंडिया ने मैच के चोथे दिन ही श्री लंका को 304 रनों से हरा कर सीरीज में 1-0 से बढ़त बना ली है, मैच के चोथे दिन टीम इंडिया ने अपनी दूसरी पारी तीन विकेट के नुकसान पर 240 रनों पर घोशित की। पहली पारी के आधार पर टीम इंडिया को 309 रनों की बढ़त हासिल थी। और अब दूसरी पारी के बाद शुलंका को जीत के लिए 550 रनों का लक्ष मिला। दूसरी पारी में खेलने उतरी शुलंका की टीम 76.5 ओवर में सिर्फ 245 रन ब बनाए। शिकरतवन मैन अब दे मैच बने। सीरीज का दूसरा टेस्ट मैच कोलंबो में 3 अगस्ते खेला जाएगा। वेरर रिपोर्ट गो न्यूस।